जय माता जी राम राम सीताराम। ये इस हमारे मूળ द्वारका है इधर, वहाँ ये उत्तरायण पे घोड़ियों का रेस रखते हैं, मारवाड़ी, काठियावाड़ी सबका। तो ये बीस पच्चीस घोड़े साथ में रहता है, ये पहला नंबर लेके गई है। इधर हर साल हमारे इधर मोड़ द्वारका है, वहाँ ये रेस रखते हैं, आसपास के गांव वाला आता है। ये दौड़ में रखते हैं, पार्टी दौड़ में भी।
એક ગઈ.
એ અમારા ગામનો એ તો ઘોડો એ અમારા ગામનો જ છે.
હા.
અમારા ગામનો આ તેજલ તેજલ હે.
જો આવે આપણી. તો થઈ જાય રહ્યો ઓલી આડી ઉતરે.
तो ये हमारे पक्षी इधर आते हैं, कुंज बोलते हैं। ये सात समुंदर से पार से आती है इधर खाना खाने के लिए ये सर्दी में। ये महासमुंदर पार करके इधर राजस्थान में टिक्कर गांव है, वहाँ पहले तो उसका मुकाम रहता है, तो वहाँ उसको खाना भी डालते हैं। तो ये इधर उधर घूमती है सींग के लिए। तो ये जब पतंग वाला है ना, वो पतंग उड़ाते हैं तब वो सुबह शाम निकलती है और दोपहर पे भी निकलती है, तो उस मर जाती है और हज़ारों किलोमीटर काट के आती है। ये समुंदर से ही ऊपर से ही आके आती है। तो पंद्रह दस दिन दिन पंद्रह पंद्रह दिन डे नाइट उड़ के आती है, उसको भी ये पतंग वाला मार देता है। इसीलिए हम सबको रिक्वेस्ट करते हैं कि ये पतंग वाला बंद कीजिए। ये सब सगा के रखा है ये राजकारणियों ने, और फिल्मों के हीरा सब आते हैं तो उसका कोई मरता है तब उसको मालूम होता है, लेकिन इसका पूरा परिवार उजड़ जाता है। ये हज़ारों किलोमीटर काट के ये सर्दी निकालने के लिए इधर आती है, खाना खाने के लिए। ये हमारे गुजरात में सौराष्ट्र में सिंह बड़ी बहुत तादाद में होती है, तो ये बहुत तादाद में आती है और बहुत पक्षी इधर आते हैं हमारे समुंदर पास में है। तो, तो ये लोग ये सबको मारते हैं, पूरा गुजरात में राजस्थान में खाना खाने के लिए आती है।
वो बरसात के टाइम से पहले वापस चली जाती है उसका बच्चा उजरने के लिए। तो उसको भी ये मार देते हैं। ये सब लोग को यही करना चाहिए कि ये तो विदेशी मेहमान है। तो ये मेहमान को मारने के लिए आपका कोई हक नहीं है, आपका कोई मरेगा तब आपको पता चलेगा। ये सब गाँव वाला जहाँ हम पाला लोड कर रहा था, वहाँ उड़ा रहे थे। तो हम तो इसको पकड़ के जला देते थे, जितनी आती थी इतनी। वो वहाँ बहुत लोग पकड़ने के लिए आते थे। ये पतंग कट के आती थी वहाँ जहाँ हमारा लोड पाला हो रहा था, वहाँ ही ये साइड ही पवन था। तो मैं, हमारा लेबर है, उसने ये सब भेरी करके रखी थी। तो मैं बोला, ये आप घर क्यों ले जाएँगे? तो उसने बोला, ये लड़का लड़की उड़ाएँगे। तो मैं बोला, यार ये मर जाएँगे, आप उसको जलाई दिए। तो छोटे लोग हैं तो उसने बोला कि ठीक है। मैं बोला, ये आप जा रहा है ये ट्रक में हमारे साथ और ये रास्ता में ट्रक का एक्सीडेंट हो गया और आप मर जाएगा तो आपका परिवार का क्या होगा? तो उसने बोला, वो तो बात सही है। तो आपको तो वहाँ माँ होगा, बाप होगा, आपकी बीवी होगी, बच्चा होगा, परिवार होगा तो तो संभाल लेंगे। लेकिन जो ये पक्षी आता है उसका तो कोई परिवार ही नहीं होता। ये कि उसकी माँ होती है, जो मर जाएगी ना तो उसको बसाने वाला कोई नहीं रहता। तो वही सोचना चाहिए। ये सब सगा के रखा है सब लोग ने। ये उड़ाते हैं पतंग। ये पहले कोई नहीं उड़ाते थे, आज से सौ साल पहले। ये पहले तो ये बहन होती है तो बहन के लिए भाई जाते हैं घर पे, उसको कोस जो भी इसकी सगोड़ होगी, ऐसा होगी, वही कोई पैसा देते हैं, कोई बाजरी गेहूँ ऐसा बहन के लिए भाई लेके जाते थे। अभी तो ये साला सब हर छत पे सड़ के ये पतंग उड़ा रहे हैं सब। ये पतंग उड़ाने के लिए नहीं है, ये तो किसी ने, ये प्रजा तो ऐसी ही है बेकार कि कोई काम ऐसा करे तो ऐसा ही करते हैं। ये पतंग उड़ाते हैं और पक्षी को मारते हैं। बहुत लोग ये नहीं सोचते कि आप मरेंगे, ये आप ही मरेंगे, क्योंकि ये आपको कोई भगवान बंदूक लेके पतंग लेके मारने के लिए नहीं आता। ये वहाँ देवी पूजक लड़का पतंग सब साथ में इकट्ठी कर रहा है तो मैं उसको बोल रहा था ये आप इकट्ठी मत कीजिए, और इकट्ठी करके ये वापस बिखरी कर रहा था, तो उसने मेरी नहीं सुनी। तो एक लड़का का दस हज़ार बारह हज़ार का मोबाइल गिर गया और मिला भी नहीं। तब लड़ाई हुई, उसने पिताजी ने उसको बहुत मारा। तब मैं बोला कि ये आपका भगवान ही देखते हैं। आपने ये 200-300 की पतंग एक अठी करके आप बिक्री करने के लिए जा रहा था तो आपका ये दस बारह हज़ार का मोबाइल इसीलिए किया। पहले मैं उसको बोलता था ये यार उसको इकट्ठी करके जला दीजिए, तो जलाते थे नहीं कि नहीं नहीं वो तो पैसा आएगा, हम बिक्री करेंगे, वो करेंगे, उड़ाएंगे। तब नहीं माना। जब उसका दस बारह हज़ार का मोबाइल गिर गया ना, तब माना, तब ये पतंग छोड़ के भाग गया। मैं बोला अभी तो ये खाली आपको चमत्कार ही बताया है भगवान ने कि 200-300 के लिए आपका दस हज़ार बारह हज़ार गया, लेकिन आप उड़ाएंगे तो किसी का पक्षी मरेगा ना, तो आपका ही पिता मरेगा, आपका ही कोई परिवार से जो खाना खाने और कमा के लेके आता है ना, वो ही मरेगा। तो ऐसा है कि आप ही जो पतंग उड़ा रहे हैं आपको मालूम नहीं है, आपको ही ये कहाँ से कहाँ आपको ही मरना ही पड़ेगा। जो भी उड़ाए, अभी बहुत लोग मरा होगा हमारे इधर अहमदाबाद से सूरत है, राजकोट है, बड़ी बड़ी सिटी है, भुज है, पोरबंदर है, उसमें कोई ना कोई सच से गिरा होगा।